इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
LDD Bioscience Robinia Pseudacacia Dilution hyperacidity के लिए एक प्रभावी होम्योपैथिक उपचार है। रोबिनिया एक हर्बल उपचार है जो हाइपरएसिडिटी से जुड़े कई लक्षणों जैसे मतली, अपच और ललाट सिरदर्द से निपटता है। ये जलने से होने वाले घावों से राहत दिलाने में सहायक है। होम्योपैथिक संरचना के आधार पर इसका उपयोग सुरक्षित है और इसका कोई दुष्प्रभाव नहीं है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, इसका उपयोग हाइपरएसिडिटी और उससे जुड़ी बीमारियों के लिए एक शक्तिशाली उपाय के रूप में किया जाता है। दो, भूख न लगना, मतली, ललाट सिरदर्द जैसे हाइपरएसिडिटी के लक्षणों से राहत मिलती है। तीन, अनुचित पाचन से निपटता है और अम्लता और गैस को कम करता है। चार, रोबिनिया चिंता जैसे मनोवैज्ञानिक विकारों के लिए भी सहायक है, जो ज्यादातर मामलों में पेट की शिकायतों और नींद की कमी के बारे में अत्यधिक चिंता के कारण होता है। पाँच, रोबिनिया का उपयोग खट्टी डकारें और खट्टी उल्टी को कम करने के लिए भी किया जाता है। छह, पायरिया और मसूड़ों से खून आने की समस्या से राहत दिलाता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।